तो दोस्तो आपका एक वाफन से दौगत है मेरे यूट्यूब चैनल पे मेरे आनाम है शावाज जी आज मैं मैं नहीं आया हूँ आज मैं अपने दोस्त जो की विपिन जी इनकी घर पर आया हूँ आज मैं आपको उनकी बहुत ही खास चीज इखने वाला हूँ तो गाइस आप इस वीडियो को लाइस जरू देखेगा आपको वीडियो पसंद आती तो वीडियो प्लीज लाइक जरू कीजिएगा जादे जादे शेयर कीजिएगा अगर आपने मेरे चैनल को सब्स्राइब न कि काम गरे 가능र प्लीज के लाइस जरू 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 दूरू। तो दोस्तों आपने चर्कियां देख ली होगी विलब गिन ली होगी कि किती चर्कियां अगर नहीं गिनी हैं तो आपको मैं चर्कियां गिन बाता हूँ यह हैं किती हैं तो चलिए आप में संग दिए एक दो तीन चार पाँ छे साथ आठ नौदस ग्यारा बारा तेरा 14 15 16 18 18 21 यह किस चर्कियां हैं मगर अभी इससे जादा स्टॉक नीचे ही बड़ा है मगर जो विपिन यह हैं कि मम्मी ने डाट नगा दिली तो चक्कर में बस ही थोड़ा से स्टॉक निकाला है पतंगों को अभी अभी मैं स्टॉक तो पतंगे देखते हैं किस किस काडिगर की नियुदेली और यह इनका फिन फोटा तो यह कदलू भाई की पतंग है मौरादाबाद की इस पेशलियर इंगीन अपने ली बन वाई है पातंग बढ़िया देखिए मुड़ेदार और मंगोड़ा में है यह रही पतंग है कि मुड़ेदार चप यह है वालिद सहाबजाद नियुदेली से रहते हैं नियाजी पतंग देखिए कितनी बढ़िया यह ड़ी कि गुड़ाई करी है इसे क्या होता पेपर जोड़ होते हैं वो खुलते नहीं और इसलिए घुड़ाई करी जाती है यह पतंग बहुत बढ़िया मुद्लिदा यह गोविन नाथ पतंग वाला बेटी बढ़ाओ यह जैपुर की पतंग है गोविन नाथ पतंग वाला यह पतंग एसाध पतंग आर भी लखनों की पतंग बाद बहुत बढ़ी है गोल फर्मा के यह पतंग और यह है किते है अब्दुरमाद पतंग लक्राओं यह भी लखनों चैने उनकी बतंग है यह गई अभी जो मने मुट्टेदार क्यों है अधिमा यह राया मुट्टेर के मुट्डेदार के वियार्बी की पतंग है और यह एस खान सेंटर इनकी है खादरा लखनों के और यह वसीम काइट सेंटर उस्ताद गुड्डू रईज मुरादाबाद के यह ऐसी पतंग है फुरानी पतंग है बहुत बड़ी है स्ट्रॉक है तो यह पतंग चेराग की है जो की रामपूर के बहुत मश्यूर पतंग बनाने वाले हैं और इस पतंग का रेट का अंदादा नहीं है कित्ते की होतोती है यह वैसे ली तो 30 रुपे की मगर इसकी जो अब एक्चुल लेट है बहुत जादा ही है अभी बहुत मुश्किल से ही म बहूत बड़िया है बहुत पुरानी पतंगे के समाल के रखें इसां तो लो स्टाड इइक किस कारिगर की है यह अलावाद की है इससरील अबने पनवाय था इसक्वाइटि सहाइज अब इस पेचल अपने लिए बनवाए था इस अश्यास एफर्मा भी और डिजाइन भी ह बाड़ते के पतंग के रियाज की पतंग है यह मिलती को पतंग के बीए बच बढ़िया और बनाते भी ने देती गुड़ाओं वाले अच्छा अच्छा कपिल भाई और इन कुछ पतंगे में और याद साद ने भी देती और सबसे पहले में को कपिल भाई ने देती है अधिया यह किसकी पतंगे साइच पतंग है बाबू टेलर अलावाद के हैं यह इनकी पतंगे देखिए अध्या वीडियो यूट्यूब के लिए बना रहे है… ऐह में गुचरात की है। अनुन्ह मैं के उस्टाद छोड़े मिया के पतंग अहमदबाद की बना तो मुचरात की अकिनि वह कुचता के लिए जन्ली से बना की है। यह वही कल्लो की पतंग है अपने लिए रख रखी है इस्पेशल अच्छा गुडाओं को इन पर टाइम आगा रखा हुआ है इस समाल के नहीं स्टॉक रखा हुआ है यह करीब चार से पांच महीने पहले नहीं नहीं मगा रखी थी अब यह जाडों में स्टॉक निकल गुड करेंगे यहारे समोर्य की पतंग है यहारे समोर्य पतंग लगनों लखनों के हैं यह उनकी पतंग है उनकारियर की पतंग है और यह बाराती की पतंग है बाराती बाराती लगनों अच्छा यह भी लखनों के हैं इंगी पतंग अच्छे होती है अब हैं कुछा जाना है यह तबकिक भेखिनेती अच महिन Special Kite इस तैरिक मेरट के काह भी तैरिक मेरट के है लेकिन मैंने एक मेरम कलन काइट किलीयो सेंटर एक समद्स के है परिम मेरट के साङट के सग मेंль लुप्याइब भी है अब देली से लीटी नहीं नहीं तो अब दूसर बैट खोलके दिखते हैं और उसमें बहुत पूरानी पुरानी पतंग है वह बगए जो मेंकर हैं उनकी पतंग है है ये लग्स पहली पतंहीं पेपरिस को बहुत बड़ी है देलराज की पतंग है ये लखनों के है यह देखे यह को शश्फीक रह्यमान कुरेशी यह मुद्धाबाद के निया कि दो पतंगी डे दीकिंग प्रीट रफॉद्ध यह रौ यह ठी ऑर गजिए यह देखि कर दिक हैं 12 जून 2015 बहुत पुरानी है यह दो पतंगे तीम पतंगे जो है बहुत पुरानी है यह यह पतंग इस पर कोई स्टाइम नहीं लगी है यह पपाई की पतंग है और यह कोलगता के एकारी गर है यह वाहिजी की पतंगे देखिए और रियाज भाई की पतंगे इस बैक में भी निकलिया ही देखिए यह राई यह देखिए और रियाज भाई की पतंगे और निकलिया ही देखिए सब उन्हीं की पतंग है यह है नौमी भाई कि साओं और हिए पतंगे वेलाज ली जो कि हम रोग कंग करिए थो यह पतंगे बहुत ही पुराने पुराने कारिगर यह तप्षान जो कि कोल्काता के कारीकर रहे हैं यह उनकी पतंग है यह देख्वी पतंग है कि और यह यह कनाई काईट मेकर जो कि कोल्काता के ये भी उन्हें की पतंग है और ये गोल फर्मा की पतंगे देखिए और बहुत पूरानी पतंगे लंबे रेंज पर नाने के लिए पतंग बहुत बड़े रहती है यह भी तपन की पतंग है चार खाना पतंग पर कान देखिए कि तबड़ी अगर गया यह जो घुटाई करें गई है जोड़ों पर ताकि जोड़ों खुले नहीं और यह राई विलियम जी की बहुती मशूर कारिगर है कोलकता के विलियम जी यह उनकी पतंग है चप यह दोनों पतंग युनिकी हैं तो यह रही मुट्डेदार विलियम जी की पतंग कोलकता के जो कारीकर है युनिकी पतंग है और डिजाइन देखिए किता नहों का डिजान है या गोल फरमा ये प्रवेश भाई की पतंग है कोलकता के कारीकर है देखिए पतंग कोण नंम्बे रıldı्डा देखिए कहता बड़ी आपका लंबे रिंड पे अराम देखिएस पनें यह भी राइन की प्रवेश भाई की यह भी चप और मुटेजार यह भी प्रवेश भाई की पतंग है नजीर यह नाजिर की पतंग होगी है यह भी कोल कटगं है यह नाजर बाई की पतंग है यह भी कोल कट डगी है गेग vandaag यहक्वार दिखाना जागों है इनकी पतंग कहत्थेника यह देखिये तब यह गाथे वेशो… यह पड़े देखिये मैं मिलिंगे आपको लेकिये यहां पर यह देखिये यहां पर घार एक है राई और इदर भी रहे तो है जाइब अ कि यह देखिये अपनी पतंगों को सही रखने के लिए क्या करते हैं शिलीका जैल की पेक आते यह भी डालते रहते हैं और यह नीम की पत्तिया है ताकि इससे पतंगें खराद नहीं होगते हैं इसलिए पतंगों में नमी नहीं है इसलिए यह अली नवाब जी की पतंग है वह बहुत ही मशूर कारी कर रहे हैं लखनों के इनकी एक खासिय की बता दो जब यह कि रोजी रोटी के लिए कि पहले ही बैच्थे नहीं थी पतंग कि बहुत ही खास लोग की गिप्स करते थे बतंग है यह अली नवाब जी लीफिल की पतंग है पतंग। यह पादण दो ए रहे देखिए और रहे अली नवाब जी की पाद मिलती है इनकी पादगें ये पतागे अली नवाब जी की पतागें हरकें पर ने ये चलाग जी पादंग की पतंग है ये बिञेंका गोल फरमाई है यह लेकिए पतंगे देखिए इनकी पतंगी खाजियत यह है देखिए कि इनकी पतंगे उपे भी गाठे जो यहां पर खाप पर गाठे लाली दिए इस पतंगे इनकी जो खाप होती है जो यह केते हैं गाठे कमान तो यह जो गाठे डली हुई है ये प्रड़ा पतंगी और इसके कमान लगा सकते हैं यह चार पतंग है चार पतंग हो बहुत ही अना पता है यह तो 30 रूपे से कम की पतंग नहीं होगी सबसे बढ़ी अकारीगर और सबसे मशूर और पुराने कारीगर का लखनों को यह हैं इनकी पतंग बहुत ही मुश्किल से ही मिलती है पहले तो यह बेच नहीं थे मगर अब इनको बेचरों को बेचना पड़ आ है यह देख ली इनकी अली नवाब जी की पतंग वह भी देख लीए सब गाड़ेड अलिए इनकी पतंग के यह पतंग मेरी उत्र हुए ग्राउंड की यह उत्र हुए पतंग है बहुत बढ़िया पर लाजवाब पतंग इसको एक साइड में रखनेगी है तो यह मंगोटा रही और यह इस पर देख काम कितना बढ़िया कर रखा है जो घुठाई हुई ही रही है पहुत बढ़िया करके गोटाई करी गई है कारीगर का नाम ने मालूम अगर पतंग बहुत बढ़ियाक देखिए शांदार पतंग है पतंग बहुत बढ़िया लंबी रिंज के लिए पतंग है यह पापाई जी है उनकी पतंगे पतंग में काम देखी कितना बड़ी अगर रखा देखी चार खाना प्लस मंगोटा कि अगर दार है गाट दार भी ख़ुगी तुछ यह पर पर पतंग बहुत पड़ जाए यह पतंग उत्री रहे यह पतंग हुई आपको पतंग देखा हुआ करना मनवास को उड़ाके द्खाङं आपको पतंग यह कह अीं, जबů यह देखु mesma जोड़ा अँगों के बढाया है यम्हाँ डिखा मिकिस भागा, सारी देखे इन सारी है, यह देखे, इं की सारी पतंगों पर गाल थे, निया के घ्या निया न इती गाड़ धर sneaking ہے। यहां पर गाड़ पड़िये यह देखिए घॉट अ लिए पतंगों पर गाड़े देखिए तो यह दूर्द को शुटाइए गाड़े पड़ियों धिष्ट निद्म चाहिए उन्हों नच्छ पंद पतंगों पर अब करेखिए सब दूर्द करें और यह दोद्यक्षट इस तेम लगी इनकी और यह है शान काइट सेंटर यह भी दिल ली के हैं यह कोई पतंगे देखी कितने बड़िया काम पर रखाय इस पर यह सब भुटाई कर विए देखी आपर सब पर खुटाई कर विए तो यह बिलाल पतंग परोश जो अम्रोग है उनकी पतंग है और यह भी गिफ्ट कर वी पतंग है और यह है उस्ताद अजगर जी की पतंग है यह मेरट के पतंग देखिए लाल पतंग के लंबे रेंज पर रड़ती नहीं है तरवा देते हैं गड़ाते नहीं है उनके भी यहां बदी की घुटाई कर रखी डिजाइन भी बड़ा हुआ है देखिए और यह सबसे बड़िया पतंग यह रही रियास भाई की दिल्ली के य यह मुझे कपिल भाई ने गिफ करी थी और इस पर भी घुटाई कर रखी यह तो यह पतंग ऐसी है इनको उड़ाने का मन नहीं करता कहीं कटकडा ना जाए तो बस इसे समाल के रखी यह यादगार के तो पतंग आप ने बहुत बढ़ी आई बढ़ा इसे और यह रही पतंग सबसे ही मशूर कारी घर mil plaint Woji मुट्ण姜 पाइए कहां क euh बहुत बढ़ीया पतंग बनाते हैं कानपूर के लभईया पेनाते हैं से बढ़ीया पतंग अने में कोई में नंबर वन हैं यह कि ये देखे ये रॉली बहुत बढ़ Haben गोटाई बहुत बढ़िया करने है देखे ए अ अ कि अ लंबे रैंज में लडाने के लीवह बहुत बढ़िया फरme गont कि लमबे रैंज पर लडाई या बहुत बढ़िया फर्बाई तो यह आपने इस बेक का स्टॉक दिख लिया अब नेक्स बेक का स्टॉक दिखा रहा हूं जिसमें कौन कौन से कारिगर भी पतन नहीं है कि इस बेक में इतज सब्से में सब्से का यह गड़ी था देखंग नंपने चाहिं अनुद20 जायमिक्त कि निट्व यह करें हो और जान मेंद कर भी चाहिसे में हैरे सलमा यह आप इसी अजया है वश्क प्तभ जुग अपन्य ताइम पर दंधस कभी बैसे हो मगर आप उनके हालात ऐसे हैं कि रोजी रोटी के लिए इनको पतंगे बना के बेचना पड़ लेगे बहुत ही बढ़िया कारीकर हैं बहुत ही उम्दा कारीकर लखनो के लखनो के लिए तो पत्ता में लेकर आज भागने वाला हूँ ले जाओ भाई ले जाओ आपका ही है लेकर भागने वाला हूँ पतंगे दो तो यह तीसरा वैक खोलता है मगला इसमें कौनी पतंगे नहीं है अद्धी पतंगे पस ऐसी आपको इक पार दिखा देन दो कारीकर बहुत बढ़ी हो रही है इसमें कुछ राहूल की पतंगे हैं इनकी पतंग है यह समराइट की पतंग DIRECTOR की पतंग है यह समराइट की ऐना कि अद्धी है अच्छाए नादिम की हैं यह सब थोड़ी लोकल यह कुछ आइस सफ हैं ऐसे चतों से लिए यह तकर यह रहूल उपद्स करी का यह राहूल की एने बहूल इक तो ऐं है कि यह रहा अद्धी डिजाइन देखो यह सारी स्पेशल पतंग है देखो सारी अद्धी पे भी देखिए निने काम पर रखा है घुटाई का जी देखिए अद्धियों पे भी काम रखा रखा पुटा यह देखिए जफर की अद्धी है जफर भाई की अच्छा जफर भाई है कांदपुर के हैं यह जफर तो यह पतंगे गिफ्टिड है और यह कुलकत्ता के कलब है रीद भाई यह उन्हीं ने गिफ्ट करिती इनको वेपिन भाई को यह देखिए हिए भूमबऑ की अद्धी ती कूछ कर ना पतंग बसक्राइञ फेल कजता है यह कुछ है घाब किया यह इफ आप मैधन में रड़ती नहीं इस साइज को मना करती है यह साइज को कीवल केवल कौनी साइज रकता है कि देखिए ये भी कनाय की राई पदंग है ये राई परवेज्ड येूर्फ ये परवेज्ड गी पदंग है ये भी कूल कता है है उन्हां के ये हिंब कनाय की राई पंग ये इतना पुराना पyang है कि यह भी कि प्रहु कि अमन की है नहीं है कि यह में बाइने में को गिफ्त इसमेह न अ कुछ मेरी में पत्ंग है यह बिसु काइट सेंटर यह नियर हैं और यह रहे हैदर काइट मेकर यह मोनू की पतंग अद्धी रही देखिए वाग बढ़ी कारी करें यह बहुत अलाबाद काई गारी कर रहे है इस सब मोहनू की बतांगे, अद्धि रेखे, तो अद्धियों बस इतनी रहे है, चलो इस बैक को प्रक कर देगे, तो ये तीसरा बैक था जिसमें केबल की अद्धि तीकिसे प्रक कर दिया घया है, अब देखते है, चौना बैक में क्या है? तो चौदा बैक यह और इसमें भी सारी अद्धी अद्धी इसमें भी सारी मैंने ऐसी च्छतों के लिए लिए इसमें ज्यादा खास पतंगें नहीं है रईस मुरादाबाद की पतंग है अच्छा रईस मुरादाबाद की और अमन की पतंग है इसमें ज्यादा बहुत पतंग बागी यह रहा है इस पे चरके जो ग्रीन है वह कहते है साधी का है महां से साधी के स्टाइट नद्र समझे बहुंगा चरका है यह देखी यह यह इंस प्रहिंग और यह इस फाहिं मिया की दोर है ज्रिक वह गला बरी लिगे है और इसमें जफर नयादीरी की भी दोर है फाइव स्टार सेविन स्टार सभी है उनका तो यह पांच में बैग रहा जो कि डेली यूज में मतलब यह पतंग जब पेज ड़ाते हैं तो मुस्ली यह अला बैग लिके जाते हैं तुसमें एकने क्या क्या है यह देगी पतंग यह रही एस खान सेंटर खादरा लगनों गए इनकी चप पतंग ही रही और यह है कारिगर का नाम नहीं मुलें प्लेन पतंग है पतंग है इसमें भी बढ़िया है यही बढ़िया पतंग है और सबसे ही बढ़िया पतंग है यह लगी है यह मलक और बरेली के कारिगर है चांड काइड बागी यह रही पतंग है और और एक कारिगर यह रहा है कि यह भी अलावाद के हैं कारिगर तो यह एक बैग और यह रहा है और यह भी अद्धी का ही बैग है है यह पतंग है बच्चों के लिए बंग के रखें दिने सब अद्धी बतंग है इसमें एक से क्लाव राइस काइड वेकर जोगी मुराद अबाद कहीं देखिए सब पतंगे अद्धी अद्धी है पतंग दुपरा लगानी पड़ेगी इसलिए दिखाने रहा है वही सब जातर वही कारिगर है कारिगर वही है नीच अच्छे कारिगर भी है कुछ यह राइक पतंग ते अब चांद ठारा बहुत चलती थी चांद ठारा पहले है कि इनकी खुद की स्टैम लगी हुए मैंने बनाएं नहीं नहीं है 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 तो दोस्तों आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया है जो मेरी वीडियो को देख रह और उनम हासे लौग आप इस वीडियो पर दो स्पूर्ण करके बता है और को यॉर्ञा मेरे अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब निगा तो गाइस अब मिलते हैं नेक्स वीडियों तब तक लिए जाएं उप टूए जाएं औरक लेक्स वीडियों तक लिए जाएंगा झाल मिलते हैं नेक्स वीडियोंने ।